इस कारिक्रम के पुन्यारजक हैं श्री धनेश कुमार जैन, श्री मती अंजू जैन, हिमाईशू जैन, श्री मती जया जैन, हर्शिल जैन, हार्दिक जैन, असिस्टेंट मैनेजर, बंधन बैंक, फर्म, बीम रवल्यू मोबाईल, हर्शिल मोबाईल, बांसा तार खेड़ा, स अगा इस सं सार की किसी ने कोई दचना ने की अगर रजना करने वाला हो कोई तो उसको किसने बनाया पर सने अगर कोई रजना करने एक लिए वाला है। तो उसको गिसे ने बनाए, वो ही तो लोक एमेह न, लोग से बहार है। यह। हम तो इस संसार को किसी ने बनाया नहीं। यह तो अनधी निननन, अनधी काल से है। और अननत काल तक रहेगा। इसमें कोई परवतalta नहीं होना, और कह रहे हैं, और बनाया नहीं, ना कोई इसकी रक्षा करता, ये तो आगे तक रहे हैं, कोई और हरे, और कोई इसकी रक्षा नहीं करता, रक्षा के लिए कोई मिटने ही नहीं, कोई चीज की सुरक्षा जब की जाती है, जब उसको कोई घटना घटन हो, कुछ होना हो, तो भू भी नहीं, और ना कोई हरे को, कोई इसी नश्ट नहीं कर सकता, कोई चाहे के हम इसको मिटा दें, त कोई इसको नष्ट कर सकता है सट दर्व मैई सो लोक माही सम्ता विन भ्रमता जीव नित दुख सही सु छे दर्वों से भरी हुए इसमें क्या है? छे दर्व है जीव, पुदिगल, धर्म, अधर्म, आकास काल ऐसा क्या है? पूरी लोक में क्या है? छे दर्व है लोक किसी केती है जहां छे दर्व पाए जाते हैं उसको लोक केती है और जहां छे दर्व नहीं पाए जाते हैं उसको अलोक केती है लोका कास तो बहुँ छोटा है कैसा छोटा? यह मान को चलो यह इतना इस्तान है यह लोका कास होगे यह वह पूरा ही अलोकाकास, अलोकाकास बहुत बड़ा है, वहाँ छेदरब नहीं पाई जाते हैं, शिर्प आकास ही आकास है, तो यह किरहे हैं, यह छेदरबों से भरी हुए इस लोक में यह प्राणी संता भाव के बिना भटकता हुआ, यह प्राणी सदा दुख भोगता है सीधी इनने एक ही बात के दी, कि इस संसार में जो भी जीव दुख उठा रहे हैं, उसका कारण क्या है? शंता का भाव कि दुख उठाने कारण क्या है? संता का नहीं होना इस संसार में भटकनी का कारण क्या है? शंता नहीं होना पल पल पे पृतिकार करना पल पर पे आकुल ब्याकुल होना संता का भाव क्या है? सब कुछ सहन करती चली जाओ कब तक मराज? जब तक मुक्ष नहीं हो जाएं और क तब तक कर नहीं पड़ेगी, संता के विना और कुछ ही नहीं, इसलिए संता को बढ़ाने का अभ्यास करते चले जाओ, पिर्तिकारवी जहां आवश्यक बहुत जाद है वार, पिर्तिकारवी करो, जहां सेन हो जाता है, बहां संता रखो, तो काम बनेगा, तो कुछ होने वाल चुछ है नहीं इस तरह से करम के उदय में तरह के सुक भी होते हैं, दुख भी होते हैं, सय्योग भी होता है, बेवग भी होता है, बहुत सारी चीजें होती हैं पर उसमें संक्लिष ना करना, यह भाव के, आचर माज जै एक बार कहा था, जो हम सामय पार्ट का मंगला चन क अदियाम लबतिसराज नहीं थार्वान के अउसका पूर में किया हुए करम है। उसका फल मिल रहा है। ये बस अच्छाशी केते है। इसकी ही माला फेरो हू। हमने जो किया था उसका ही फल उड़े में आ रहा है। और अभ हमको स्वयम उसको भोगना है। भोगने अकबाला कोई नहीं है जब मैंने स्वयम किया है तो मुझी को ही भोगना पड़े इस लोग की आचरशी केते हैं माला फेरो इसका बिचार करो हमारे दौरा किया हुगा अगर एक इस तान पर पचास लोग बेटी हैं पचास में एक व्यक्ती से बुरा बुला जा रहा है या बुरा कहा जा रहा है उननचास से कुछ नहीं कहा जा रहा है क्यों नहीं कहा जा रहा है क्योंकि उननचास का नहीं उदय है कर्म का उदय है एक का है तो घर में भी है और जगए है एक के साथ ही गलत भी वहर हो रहा, बाकी साथ नहीं हो रहा, तो जिसका करम का उदय है उसके साथ होगा ना, सब के साथ होगा क्या, अब पक्ष बात नहीं, करम जिसका है उसके साथ होगा, ऐसे ही है, नगर की बात कहें, कहीं की बात करें, एक नगर में होते हुए, एक घर मे होते कई लोग शुकी है और कई लोग दुखी दुखी है तो कर्म का योग है तो इसलिए कह रहे हैं कि सम्ता भाव नहीं रहने से ही सब कुछ इस्तिती घटित हो रही है कि सम्ता भाव के बिना ये भटक रहा है अगर इस संसार की भटकन को करना इनका केना है तो क्या है क्या करना होगा शम्ता को रखना होगा शम्ता को बढ़ाना होगा उस समय सुदर्शन सीट का कथानक याद रखो सुदर्शन सीट पर कैसी परिस्ति स्ति बनी उस रानी के साथ और फिर वो भी जो रानी की दासी थी वो भी बियस्या बन गई किस तरह होने के बाद भी उन्होंने किसी तरह का पृतिकार नहीं किया और पृति आके फल सरूपी क्या हो गया देवों के द्वारा फिर उसकी रक्षा की गई अंतिंग ग्रेविक लोग की हद पद अनन्त बिरियां पायो इस जीव ने नौ गेवरिक पद नवे ग्रित तक पद अनन्त बार पायी एह में और पर लाधो दुलरा भू मुनी निज में शादो किन्तु शमय ग्यान प्राफ्ट नहीं हुगा एसे दुलराप समय ग्यान को मुनी राज नहीं अपनी आत्मा में धारण किया तो इसमें जीव ने नौ गेवरिक में क्या है तक अनन्त बार जन में लिया तो नौमे गिरिविक कहा होते हैं तो नौमे गिरिविक सोले सुरुक के उपर होते हैं और नौमे गिरिविक जाने बाले मुनी राज ही होते हैं कौन होते मुनी राज तो जो सम्यक देश्टी मुनी राज हैं वो भी जा सकते हैं और जो सम्मेक देष्टी मुनिराज नहीं है केवल दर्व से ही इस लिंग को धारन करती हैं भाव से इनके पास कोई बेट नहीं होती हैं पिर्थम उनका ग्रस्तान मिथ्या देष्टी होता है पर बहे बेट्वों को निर्दूस पालन करती हैं कितना तब जाते हैं यसे नहीं जाते हैं अनुबिड़ती भली दिर्भ और भाव से है पर बहे solais रुक से ईपर नहीं जा सकता नोवे गरेक से जो भी जाएगा भो मुनि अवस्ता में ही जाएगा तो बहता तो मुhole रूप से जादा मात्रा में तो वहाँ नौबे मिल के जाने वाले कोन होते हैं जो भाव द्रव से मुनी होते बही जाते हैं पर अल्प मात्रा में कोन जाते हैं जो केबल द्रव से विर्टों को धारन करते हैं पर उनके पास क्या सम्मेक दरसन सम्मेक ज् mineral और सम्मेक जारत कुछ भी नहीं तो क्यों मराज क्यों से चले जाते हैं तो आचेरी कुंदकुंद मराज ने समेसार में एक गाथा दी है उन्होंने लिखा कि एस्टि कौन जाते हैं तो भूगों के लिए बुतप साथना किस करते हैं कि हम दिए ग्रका ऑच्छे अच्छे भूग मिलेंगी इस तावल नंहीं पढ़ा कम्मक कर्म के च्हान के लिए निए कर दूप उसाथना भूगों की प्रापती हैं इसलिए ऐसे भीस को बाहर से धरन कर लीती हैdade और बेसितों को पते ही पड़े, कौन भव है और कौन अभव है, बेर्ट को धारन कर लिया, और नहीं है, सम्मेगी दसन नहीं है, तो ऐसे हो जाता है, तो इसमें कहने को ऐसे बहचले जाते हैं, पर चले जाने से उसका कुछी भी बिकास होता नहीं, जाने के बाद बापस तो सब को यहां क्या उनको आने ही पड़ता है तो इसमें यह कहने वाले हैं कि मुनी राजी जाती है और ऐसे सम्मेब तो अहमें अंदर प्राप्त करती क्या करें इस जीवने नौविकरग में तक अनंतवार, अनंतवार क्यों कि अगर जो भावलिंगी मुनी राज होती है वो अधिक से अधिक 32 बार ही भावलिंग धारन कर सकती 32 बार में तो नियम से उनको मुक्ति हो ही जाती है इस संसार में बै नहीं रह सकती पर ए अनंतवार के रहे तो अनंतवार तो यह है मिध्यात के साथ संम्यक दर्सन नहीं होता तो अनंतवार मिध्यात के साथ यह भीस धारन कल दिती अचरी कुंदकुन मराज ने अश्ट पाहुड में लिखा है मुनी राज को संमुजन करती है मुनी ऐसे तो सुमेरू परवत के समान तो अन्यकों बार भेड़ लग चुकी हैं तुम इतने बार मुनी बन्चुकी सुमेरू परवत है इतना बड़ा उतने बार मुनी बनके उतने तुम ने पिछी कमंदू धारन कर चुकी अब तुम कब कल्लाड करोगी? तो क्यों? कौन बनते? जो केबल दरव से ही बनते, जिनका अभाव नहीं है, तो ऐसे मित्यादेश्टी तो ऐसे में केनेकार्त है, ऐसे अहमेंद पदगो पाते, अहमेंद बोही केलाते हैं, जिनमें इंद्र आधी की कल्पना नहीं हो, बहाँ सभी अहमेंद होते हैं, शोलवे स्वरग के उपर जो भी नौवे ग्रादी होते हैं, सभी अहमेंद होते हैं, वो किसी के अंडर में नहीं जते हैं, स्वयम स्वामी होते हैं, और इस तरह चे जहां दस प्रकार की कलपना होती है बहाँ सोला सुरुक तक होती है इंद्र सामाने कादी को लेके पर सोले सुरुक के उपर कोई कलपना नहीं स्वयम स्वामी होती है कोई मैं स्वयम अहमें इंद्र हूं इंद्र हूं इसकी सभाय कोई इंद नहीं इस तरह की उनमें कलपना होती है तो ऐसी कह रहे हैं इस जीव ने नौवे गिरिक में अनन्तवार पद पा लिया किंतु शम्मेक ज्ञान प्राफ्त नहीं हुगा ऐसे दुरलब शम्मेक ज्ञान को मुनिराज ने ही अपनी आत्मा में धारण किया रहे है एसा दुरलब सम्मेग्यान ग्यान दुरलब क्यों के रहे है क्योंकि जब सम्मेगदर्सन नहीं हुगा तो सम्मेग्यान भी नहीं होगा अगर सम्मेगदर्सन होगा तो नियम सी सम्मेग्यान तो साथ में होते ही है उदारण हमने है तो कि सम्मेक गयान प्राप्थ नी हूगा तो एसी मुनीराज ने ही अपनी आत्म में धारन किया तो कह रहें एसा सम्मेक ग्यान मुनीराज ने ही अपनी आत्मा में धारन किया तो कहने का आर्थी है कि सम्मे ग्यान तो गिरस्ति भी धारन करती है पर सम्मे ग्यान मुरी राज जब सम्मे दर्स नहीं हुआ तो ग्यान नहीं है पर सम्मे ग्यान नहीं हो कि ऐसा दुल्लव जो सम्मे ग्यान मुरी राज अपनी आत्मा में ध Sama hai, Tunggu के चैने का आरत है कि ग्यान महत्पूर नहीं है ग्यान तो किसी को भी हो शकता है पर Somyagyaan Mahatp benut है Somyagyaan दै भही है Bhagavan ने जो जिस रूप में अपने अनूसार जानना कोई Somyagyaan नहीं है एँ किसी चीज को अपने समय लगी हमारे ह turn तो यह हो différents बंध से तो एक हसाब क crimine किना नहीं चलता स्वी धुन कहां है कि दह द्रब छे ही है apdhic आजीव एक द्रब का जही सरूप है तत्का नहीं सरूप है उस रूप में सभी रिह रिह जान आ ही समय ज्यान है तो इस तरह इसी यह बोधी दुल्लब भावना है और हम तो यही कहेंगे कि भावना है तो अपने आप में सभी महत्पूर हैं बारे भावना पर बोधी दुल्लब भावना तो ऐसी भावना है जो अपने आपको जखजोर देती है आचारी पूछबाद मराज इस बोधी दुलब भावना के बारे में सरवासिती में क्या लख रहे हैं आप सुने दस बारा लाने हैं पर एक एक शब्द कितना महत्पूर है इस मनुस पर्याई कितनी कटनाई से प्राप्त होती है इसके बारे में है क्या कह रहे हैं एक निगोद शरीर में सिद्दों से अनन्त गुड़े जीव हैं कितने कह रहे हैं एक निगोद जीव में कितने हैं सिद्दों से अनन्त अभी तक जितने सिद्द बन चुके अभी एक निगोद या खाली नहीं हुगा क्या हो गया अभी तक इतने जीव सिद्ध बन चुके हैं पर एक निगोद या भी खाली नी हुआ ना होगा इसे एक क्या कह रहे हैं एक निगोद शरीर में सिद्धों से अनंत गुड़े हैं एक निगोद शरीर में सिद्धों से अनंत गुड़े जीव हैं और इस परकार इसतावरों जीवों से यह सब लोको भरा होगा है, पूरे लोक में क्या हैं? इसतारोजी बढ़े हुई है, ऐसा कोई भीस्तान इस दुनिया में नहीं हैं जहाँ सटावर नहीं हो, यह क्योंकि जो तिसनाली है लोक के बीच में उसमें ही तरसरेती हैं, बाकी ज साथ में नरक्के नीजे एक कलंग का नाम की पृत्वी है अचरी अकलंग दे मराजन राजवार्तिक में उलिए किया तो उसमें निगुदिया जीव पाए जाते हैं उसको उपन छोड़ देते हैं इसलिए तेरे राजु में क्या हैं तरह से जीव पाए जाते हैं बाकी जगे इस्तावर हैं शिद्धों के साथ भी इस्तावर जीव रह रहे हैं और बाकी सब जगे हैं तीनों लोकों में इस्तावर जीव से इस परकार इस्तावर जीवों से यह लोक निंतर भरा है अता इस लोक में तरस परयाय का पाना प्राप्त होना इतना दुल्लव है जितना की ब कि वाज्ज शिक्ता की कड़का का प्राफ ठुन्हलब्ड." क्या के रहें? तरस्प रहें का मिलना कितना कटिन है। जितना की कोई बालुका का समध्द है रीत समझ़्ज्ठेचेbones opened र baseball होती, इसका समध्द के रहें एक ढिर नहीं, एक ट्रेक नहीं, बज्झ का प्राप्त होना अगर उसे बालू के समद में कोई हीरी की कणका गिर गई और गिरने के बाद मिल जाना जतना दुरलब है उतने दुरलब है तरस प्रयाय का प्राप्त होना अर्थार्थ दो इंदी से पंचिंदरी बनना और के रहें उसमें भी बिकलत्रे जीवों की बाहुलता होने के कारण गुणों में जिस परकार करतकता गुण का प्राप्त होना बहुत दुरलब है क्या कह रहे हैं? उन में पंचिंद्री में भी बिकलिंद्री जादा पाया है, दो एंदी, तेंदी और चौंदी जादा पाय जाते हैं, इसलिए कृतकता गुन, क्रितकता गुन क्या गलाता है? अगर अपने उपर किसी ने ओफकार किया, उस ओफकार को भूलना नहीं, यह कृ भूलनी यह कृतकता गुन, बड़ी मुश्किल से जीवों में पाय जाता है, प्राया करके कृतकता ब्यक्ति भूल जाते हैं, जैसे भगवान पर अपनी कृतकता है, भगवान ने अपन को उपदेश दिया, आचारियों की कितनी कृतपता है, आगम की रचना की, गुरू की तो इस तरह से सब की अपन पर, सब ने अपन पर उपकार किया, अगर इव उपकार नहीं होता, ती ठंकर भगवान का, सामान के बिलियों का, आचारियों का, तो अपन आज इहां नहीं बैठी होते, क्योंकि अपन को अच्छी चीज सीखने मिली, तो आए हैं, तो आज अच हरते हैं, अगर इव अपन को उब देश इन मिलता, आचारियों जिन्मानी लखी व उब देश नहीं मिलता, तो हम क्या करते ही, तो हम पाप से बची नहीं पाते, फनु के कार को अपन आते, तो ये विकलन ही, उसी प्रकार पंचिंदरी परयाय का प्राब्ट होता है, तो कानभली खराव को अगर उपकर्ण खराव है और भर काम नहीं कर रहा तो भी हमें सुनाई नहीं देता Curtis Murray इंदरी तो मिल गई उसका छ्यॉशंत है पर उसका क्या है बाहरी उपकर्ण कह रहा है काम नहीं करता क्या करा इस तो उपकार की बात क्या तो पंचिंदी उसमें भी पसू मिरग पक्षी और सरीशरप तरेंचों की बालता पंचिंदी में क्या है पसू ठीक है मनुष्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इस कारिक्रम के पुनियार्जक थी श्री धनेश कुमार जैन, श्री मती अन्जू जैन, हीमांशू जैन, श्री मती जैया जैन, हरशिल जैन, हार्दिक जैन, millimeter, आसिस्तन्ट मैनेजर, बंधन बैंक, फर्म, ब्यम्でも मोबाईल, हरशिल मोबाईल, बासा तार खीड़ा, जिलाद तमू मतिप्रदेश